तो जय महाकाल Shunya to infinity channel में आप सभी दोस्तों का मैं हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाएं, जिससे नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। दोस्तों पसंद आए तो लाइक और शेयर करना ना भूलें और दोस्तों वीडियो पूरा जरूर देखें, जिससे आगे आने वाले राजस्थान के और इंडिया लेवल के जितने भी एग्जाम हैं वो आपको इसमें बहुत सहायता मिलेगी। तो ज़्यादातर दोस्तों जो patwari, VDO, रेंजर और high court, NTPC, RAS, UPSC इनके लेवल के क्वेश्चन है दोस्तों। तो ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है सभी के लिए। तो शुरू करते हैं आज का टॉपिक मुगल प्रशासन। मुगल प्रशासन की बात करें दोस्तों, टाइम खर्च नहीं करेंगे ज़्यादा। फिर है पहला क्वेश्चन है अपना कि दोस्तों मुगल प्रशासन, मुगलों के राजस्व राजत्व सिद्धांत का मूल आधार क्या था दोस्तों? शरीयत। क्या था? शरीयत था। बेहद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कुरान एवं हदीस का सम्मिलित नाम था ये। किसका? कुरान और हदीस का सम्मिलित नाम था। बाबर की बात करते हैं दोस्तों, क्वेश्चन पूछा जाता है कि बादशाह की उपाधि धारण करने वाला पहला शासक कौन था? तो वो था दोस्तों बादशाह। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूछा जाता है कि किस शासक ने बादशाह को पृथ्वी पर खुदा का प्रतिनिधित्व माना था? तो हुमायूं बादशाह के को पृथ्वी पर खुदा का प्रतिनिधित्व माना था। ठीक है, अकबरकालीन मुगल राजस्व सिद्धांत की स्पष्ट व्याख्या किसने की थी दोस्तों? अबुल फजल ने आईने अकबरी में। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, किसके काल में? अकबर के काल में। ठीक है, अकबर ने रूढ़िवादी इस्लामी सिद्धांत पर सुलह कुल की नीति अपनाई। ये आरएस में पूछा गया क्वेश्चन है दोस्तों कि सुलह कुल की नीति किसने अपनाई थी? तो आपको बता दूं, सुलह कुल की नीति दोस्तों अकबर ने अपनाई थी। ठीक है, मुगल शासन प्रणाली नौकरशाही पद्धति के आधार पर स्थित थी। किस पर आधार पर? इसकी एक एक लाइन दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है, कहीं से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो इसको भी याद रखना कि मुगल शासन प्रणाली किस पद्धति पर आधारित थी, तो वो है दोस्तों नौकरशाही पद्धति पर आधारित थी। ठीक है, फिर वकील की बात करते हैं दोस्तों कि वकील एक व्यवहारिक शक्तियाँ समिति थी। वकील क्या करता था? जो व्यवहारिक शक्तियाँ समिति थी उसका गठन करता था तथा वह सम्राट के अधीन था। ठीक है, और आधुनिक तौर पर इसे किसके रूप में जानते हैं? प्रधानमंत्री के रूप में। इंपॉर्टेंट है। वकील ए मुतलक, वकील ए मुतलक की बात करें तो सम्राट के बाद अगर दूसरा कोई प्रमुख पद था जिसे नियुक्त सम्राट द्वारा ही किया गया था दोस्तों, तो वो था वकील ए मुतलक। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, सम्राट के बाद दूसरा जो प्रमुख पद था वकील ए मुतलक। फिर नेक्स्ट है दीवान ए आला, जिसे वजीर के नाम से जानते हैं दोस्तों, इंपॉर्टेंट, बेहद इंपॉर्टेंट patwari के लिए। तो यह है वित्त विभाग का प्रधान होता था दीवान ए आला, जिसे वजीर भी के नाम से जानते थे। मीर बख्शी की बात करें दोस्तों तो ये सेना का अध्यक्ष होता था, जो ज़्यादातर जो मनसदाबर होते हैं उनकी देखरेख करता था दोस्तों। और किसके दो मुख्य सहायक अधिकारी होते थे, एक तो बख्शियर हुजीर होते थे, बख्शियर हुजूर, और दूसरा होता है बख्शियर शागिर्द।
ठीक है, फिर अपना है सद्र उस सुदूर, जिसे सद्र जहां भी कहते हैं दोस्तों। तो इसकी बात करें दोस्तों तो सद्र उस सुदूर की सद्र जहां धार्मिक मामलों का प्रधान होता था। काजी उल कुजात की बात करें तो ये न्याय विभाग का प्रमुख होता था। मीर आतिश की बात करें तो ये शाही तोपखाने का प्रधान होता था। और मीर मुंशी की बात करें दोस्तों ये शाही पत्रों का लिखने वाला होता था। ठीक है, अब नेक्स्ट है मीर बहर। मीर बहर की बात करते हैं दोस्तों तो इसमें याद रखना कि आंतरिक जलमार्ग होते थे तथा छोटे छोटे जो जहाज़ों का निरीक्षण करता था वो मीर बहर करता था। मुहतसिब की बात करते हैं जनता के नैतिक कर्तव्यों का निरीक्षण करता था। फिर है नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि जो अकबर के द्वारा सर्वप्रथम प्रशासन हेतु प्रस्तुत करते हुए कितने सूबों का स्थापना की, कितने सूबों की स्थापना की? तो अकबर ने दोस्तों बारह सूबों की स्थापना की, पहले तीन थे, टोटल मिलाकर पंद्रह हो गए, लेकिन फिर औरंगजेब के समय ये बढ़कर बीस हो गए। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखना। नेक्स्ट है दोस्तों अपना दीवान ए सूबेदार। दीवान ए सूबेदार क्या होता था? दीवान की बात करें, सूबेदार के नहीं बल्कि केंद्रीय दीवान के अधीन आते थे ये। ठीक है, क्या? प्रांतीय शासन। प्रांतीय शासन जो थे जो सूबेदार के नहीं दीवान के अधीन आते थे। सदर और काजी, इसकी बातें कर रहा हूँ तो ये दोनों दो, ये जो दोनों पद है सदर और काजी एक ही व्यक्ति के थे। तो वो क्या करता था कि सदर के तौर में तो वो किसका काम करता था, वो प्रजा के नैतिक चरित्र और इस्लाम के कानूनों के पालन की देखभाल करता था। ठीक है, और काजी के रूप में वो दोस्तों एक न्याय के रूप में कार्य करता था, न्याय करता था वो। ठीक है, कोतवाल बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इसको रट लेना patwar के लिए तो खास तौर पर। कोतवाल दोस्तों सूबों के जो सूबे जानते हो, राज्य को बोलते हैं दोस्तों पहले सूबे। ठीक है, तो सूबों के आंतरिक शांति और सुरक्षा की व्यवस्था कौन करता था? तो वो करता था यही कोतवाल, इंपॉर्टेंट है। ठीक है, और इसकी बात करूं मैं आपको, राज्यों को सूबा तथा जिले को सरकार कहते हैं। Important, very very important question है कि राज्यों को क्या कहते थे मुगलकालीन प्रशासन के अंतर्गत। तो दोस्तों राज्यों को सूबा कहते थे और जिले को सरकार के नाम से जानते थे। फौजदार की बात करता हूँ तो फौजदार जिले और सरकार का प्रमुख सैनिक अधिकारी होता था। अमल गुजार की बात करें तो जिले का जो मालगुजारी का एकत्रित करता था वो करता था, और कृषकों से जो तकावटी कर लिया जाता था उसको बांटने और वसूलने का काम करता था। सिकदार की बात करें दोस्तों तो सिकदार कार्य और परगना स्तर पर कानून और व्यवस्था की देखभाल करने का कार्य करता था सिकदार। ठीक है, फिर आमिल की बात करें दोस्तों आमिल, आमिल भी परगना स्तर पर राजस्व निर्धारण का काम करता था, आमिल इंपॉर्टेंट। और ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इन सभी में कानून को। कानून को की बात करें दोस्तों, जो भूमि का सर्वेक्षण करना तथा ये परगने के पटवारियों का अधिकारी होता था। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पटवारी के लिए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो कानून को की बात करें तो भूमि का सर्वेक्षण करना इसका काम था और परगने के जो पटवारियों का अधिकारी होता था वो कानून को होता था, ठीक है। फौजदार की बात करते हैं तो परगने की आय इसी के पास सिंचित होती थी। फौजदार की बात करें तो परगने की जो भी आय प्राप्त होती थी वो किसके पास एकत्रित होती थी? फौजदार के पास, ठीक है। काजी की बात कर ली है अपन ने, जो मुकदमों का निपटारा करता था, ठीक है। अब हम बात करते हैं ग्राम प्रशासन की। तो ग्राम प्रशासन के बारे में जान लेते हैं कि जो मुगल शासक गांव को एक स्वायत्त संस्था मानते थे। जो मुगल शासक थे वो गांव को क्या मानते थे? स्वायत्त संस्था मानते थे। गांव के मुखिया को क्या कहते थे? मुख्य अधिकारी, ग्राम प्रधान होता था, ठीक है। गांव के मुखिया या मुख्य अधिकारी कौन होता था? ग्राम प्रधान, जिसे किस नाम से जानते थे? इंपॉर्टेंट, खूत, मुकद्दम या चौधरी के नाम से इन्हें जानते थे, ठीक है। सहायता पटवारी करता था, इनकी सहायता कौन करता था? पटवारी। पटवारी को वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन patwar के लिए, patwar के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। पटवारी को राजस्व का एक प्रतिशत, कितना? एक प्रतिशत दस्तूरी, जिसे कमीशन के रूप में जान जानते हैं, तो दस्तूरी के रूप में दिया जाता था किसको? पटवारी को। परगनों के अंतर्गत आने वाले गांव को क्या कहते थे दोस्तों? परगने के अंतर्गत जो गांव गांव आते थे उनको मावदा या दी कहते थे। क्या कहते थे? मावदा या दी कहते थे, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं, शाहजहां के शासनकाल में परगनों की बात करते हैं तो शाहजहां के शासनकाल में परगनों और सरकार, सरकार को क्या कहते हैं? जिला, याद रखिएगा, के बीच एक इकाई का निर्माण किया गया जिसे क्या कहते हैं? जिले या चकला, जिले चकला कहते हैं, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। जो परगनों और सरकार के बीच की जो इकाई होती थी उसका निर्माण किया किसने? शाहजहां ने, और उसे किस नाम से जानते हैं? जिले चकला के नाम से जानते हैं, याद रखना, इंपॉर्टेंट है। बंदरगाहों के प्रशासन की देखभाल कौन करता था? तो वो था मसूदी, मसूदी करता था। अब अर्थव्यवस्था की बात वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, अर्थव्यवस्था के बारे में जान लेते हैं इसके बारे में कि अर्थव्यवस्था कैसी थी यहाँ, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है अर्थव्यवस्था के, तो इसको किसी भी क्वेश्चन को मत छोड़ना दोस्तों, रट लेना, लिख लेना है अपने पास, ठीक है। यहाँ से स्टार्ट करते हैं।
देखो, बाबर ने काबुल में चांदी का एक सिक्का चलाया। बाबर ने बाबर ने काबुल के अंदर एक चांदी का सिक्का चलाया था, उसे दोस्तों शाहरुख कहते हैं। क्या कहते हैं? शाहरुख कहते हैं। और कंधार में एक सिक्का चलाया, उसे बाबरी नामक सिक्का कहते हैं। दोनों इंपॉर्टेंट है कि काबुल में बाबर ने कौन सा सिक्का चलाया, तो चांदी का सिक्का चलाया, उसका नाम था शाहरुख, ठीक है। और कंधार में जो सब चलाया था उसे बाबरी नाम का सिक्का कहते हैं, ठीक है। सिक्कों पर इसके सिक्कों की क्या खासियत थी वो भी याद रखना कि सिक्कों के एक तरफ तो कलमा लिखा हुआ था, ठीक है, और चारों तरफ खलीफाओं के नाम अंकित थे उसके, तथा दूसरी तरफ दूसरी तरफ की बात करते हैं तो बाबर का नाम और उसकी उपाधियां अंकित थी दोस्तों। ये इस सिक्के की खासियत थी। अब बात करते हैं शेरशाह सूरी की, तो शेरशाह सूरी ने शुद्ध चांदी का सिक्का चलाया। किसका? शुद्ध चांदी का सिक्का चलाया। उस सिक्के का नाम क्या था और इसका ग्रेन कितना था, ये याद रखना। तो शेरशाह सूरी ने सबसे पहले रुपया प्रचलित किया, यानी रुपया के बारे में पूछ ले तो शेरशाह सूरी ने चालू किया था ये। फिर शेरशाह ने दोस्तों इस रुपये को 180 ग्रेन कहा, यानी 180 ग्रेन का था ये रुपया। तथा तांबे के सिक्कों को पैसा कहा इसने। क्या कहा? तांबे के सिक्कों को पैसा, ठीक है। अकबर ने 1577 ईस्वी में दिल्ली में एक शाही टकसाल बनवाई। किसकी? दिल्ली में एक शाही टकसाल बनाई दोस्तों, याद रखिएगा 1577 ईस्वी में दिल्ली में शाही टकसाल किसने बनाई? अकबर के द्वारा बनवाई गई, जिसका प्रधान कौन था दोस्तों? ख्वाजा अब्दुल रसमद को नियुक्त किया गया, ठीक है। इंपॉर्टेंट है, सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है इसके, याद रखिएगा। फिर बात करते हैं प्रारंभ में मोहर नामक सिक्का चलाया गया। क्या चलाया गया? मोहर नाम का एक सिक्का चलाया गया प्रारंभ में। अकबर द्वारा चलाया गया सबसे बड़ा सोने का सिक्का कौन सा था, पूछा गया क्वेश्चन कई बार, तो था संसब, ठीक है, जो 101 तोले का था। कितना? 101 तोले का था, याद रखिएगा। अकबर द्वारा चलाया गया सबसे बड़ा सोने का सिक्का उसे संसब कहते हैं, याद रखिएगा। इसके अतिरिक्त अकबर ने और क्या किया, तो इसके अतिरिक्त सोने का सिक्का इलाही भी इसी ने चलाया अकबर ने, चांदी का सिक्का जलाली इसी ने चलाया, तांबे का सिक्का दाम इसी ने चलाया, तांबे का जो सबसे छोटा सिक्का होता है जीतल, वो भी इसी के द्वारा चलाया गया। इसको रट लेना दोस्तों। सबसे पहले कि अकबर द्वारा सबसे बड़ा सोने का सिक्का चलाया गया, पहला क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन कि वो उसका नाम क्या था, तो उसका नाम था दोस्तों संबस, ठीक है। अब वो पूछ ले कितनी तोले का था, तो वो था दोस्तों 101 तोले का, याद रखिएगा। इसमें तीन क्वेश्चन है। इसके बाद में अकबर द्वारा सोने का सिक्का दूसरा कौन सा चलाया गया, तो वो था इलाई। चांदी के सिक्के के बारे में बात करते हैं तो वो था जलाली, और तांबे का सिक्का दोस्तों दाम कहलाता था। अगर तांबे के छोटे छोटे सिक्कों की बात करें तो वो जीतल कहलाते थे, ठीक है।
अकबर ने अपने कुछ सिक्कों पर, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पूछा गया है कि राम और सीता की मूर्ति देवनागरी में राम सिया किस शासक ने लिखवाए सिक्कों पर, तो वो है दोस्तों अकबर। अकबर के द्वारा ही, अकबर के द्वारा कुछ सिक्कों पर राम सीता की मूर्ति और देवनागरी में राम सिया लिखवाया था। Important, very very important, patwari, RS, UPSC सब के लिए इंपॉर्टेंट, ठीक है। फिर है जहांगीर ने निसार नामक एक सिक्का चलाया। किसने? निसार नामक एक सिक्का चलाया था जहांगीर ने, ठीक है। अब बात करते हैं दोस्तों शाहजहां की, तो शाहजहां ने दाम और रुपए के बीच आना नामक सिक्का चलाया। कौन सा? शाहजहां ने कौन सा सिक्का चलाया? दाम और रुपए के बीच आना नामक सिक्के का प्रचलन करवाया। तो ये भी इंपॉर्टेंट है, दाम किसने चलवाया, रुपए का किसने स्टार्ट किया और आना नामक सिक्के का प्रचलन किसके द्वारा किया गया, इंपॉर्टेंट। मुगल काल में सर्वाधिक रुपए की ढुलाई औरंगजेब ने करवाई। किसने करवाई दोस्तों? सर्वाधिक रुपए की ढुलाई औरंगजेब के द्वारा करवाई गई। तो अब बात करें अबुल फजल के अनुसार, किसके अनुसार? अबुल फजल के अनुसार 1575 ईस्वी में, याद रखना अबुल फजल के अनुसार 1575 ईस्वी में जो सोने के सिक्कों को ढालने की टकसालें थी वो कितनी थी? इंपॉर्टेंट। तो सोने के सिक्कों की ढालने की टकसालें दोस्तों चार टकसालें थी सोने के सिक्कों को ढालने की। अब बात करते हैं चांदी के सिक्कों को ढालने की दोस्तों चौदह टकसालें थी। कितनी? चौदह टकसालें थी चांदी के सिक्कों को ढालने की। और अगर तांबे की बात करते हैं तो बयालीस टकसालें थी। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोनों, ठीक है। फिर टकसाल के अधिकारी को क्या कहते थे? ये भी बेहद इंपॉर्टेंट है। तो टकसाल के अधिकारी को दोस्तों दरोगा कहते थे। टकसाल के अधिकारी को क्या कहते थे? दरोगा कहते थे। अकबर ने, इंपॉर्टेंट, अभी पटवारी के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कि अकबर ने नाप के लिए किस गज का प्रयोग किया या किस यंत्र का प्रयोग किया, तो वो है दोस्तों किस नाप का यूज किया? इलाही गज का। किसका? इलाही गज का। और इसकी बात करें इलाही गज की, तो इसमें इकतालीस अंगुल अथवा तैंतीस अंक होते थे, जिससे अंक को इंच में नापते थे। इससे पहले की नाप के लिए, यानी अगर ये इलाही गज चलती थी अकबर ने चलाई, तो उससे पहले कौन सी गज चलती थी? तो याद रखना दोस्तों सिकंदरी गज का नाम आता है। किसका? सिकंदरी गज का। इसमें उनचालीस अंगुल अथवा बत्तीस इंच की थी ये, ठीक है। फिर है अरब व्यापारियों ने समुद्र तट की इकाई लागू की थी। किसने? अरब व्यापारियों ने, ये तो सभी को पता है। इसे बाहर, बाहर क्या कहते हैं? बाहर। इसी प्रकार गोवा में जो अरब व्यापारी थे दोस्तों, समुद्र तट पर कौन सी इकाई लागू की? बाहर। और गोवा में कैंडी नामक तोल की इकाई स्टार्ट की। इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा गया क्वेश्चन है कि गोवा में यानी कैंडी नामक तोल की इकाई कहाँ स्टार्ट की गई, तो वह दोस्तों कैंडी।
गोवा में, ठीक है। मुगल बादशाह ने स्वयं राज्य का सबसे बड़ा न्यायाधीश होता था। अगर पूछ ले कि सबसे बड़ा न्यायाधीश मुगल काल में कौन होता था, तो वो होता था स्वयं बादशाही, ठीक है। फिर नेक्स्ट है, प्रत्येक बुधवार को अदालत में बैठकर निर्णय देता था। बादशाह के बाद अगर बात करें न्यायाधीश की, तो वो दोस्तों काजी हुआ करता था, ठीक है। बादशाह के बाद कौन हुआ करता था न्यायाधीश? काजी। ये अपन ने बात कर ही ली पहले। फिर नेक्स्ट है दोस्तों, न्याय के क्षेत्र में सबसे अधिक सराहनीय कार्य किसने किए? तो न्याय को सराहनीय कार्य दोस्तों औरंगजेब ने किए। फतवा ए आलमगीर का संकलन भी करवाया इसने, ठीक है, फतवा ए आलमगीरी। फिर है शैक्षणिक स्थिति कैसी थी मुगल काल में, तो बात करते हैं बाबर ने सर्वते आम नामक विभाग को विद्यालय अथवा महाविद्यालयों का निर्माण के लिए किया। यानी जो विद्यालय और महाविद्यालयों का निर्माण के लिए कौन से विभाग की स्थापना की उसने, तो बाबर ने सर्वते आम की स्थापना की, ठीक है। किसने की? बाबर ने, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। फिर नेक्स्ट चलते हैं अपने, हुमायूं ने दिल्ली के पुराने किले को शहर मंडल में पुस्तकालय बनाया। शहर मंडल पुस्तकालय बनाया किसने? हुमायूं ने। दारा शिकोह की बात करते हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट दोस्तों कि दारा शिकोह ने हिंदू ग्रंथों का फारसी में अनुवाद करवाया, ठीक है। जैसे रामायण हो गई, महाभारत हो गई, उपनिषद, गीता, साम, ये सब शामिल थी। उसने टोटल बावन उपनिषदों का अनुवाद करा है। कितने? बावन उपनिषदों का क्या करवाया? निर्माण करवाया, जिसे सिर ए अकबरी के नाम से जानते हैं। क्या किस नाम से जानते हैं? सिर ए अकबरी के। दारा शिकोह की बात करते हैं दोस्तों, ये शाहजहां के पुत्र थे। उपनिषद को आपको पता है सर ए अकबरी, इसे महान रहस्य के नाम से भी, अगर दूसरा नाम आ जाए महान रहस्य के नाम से भी जानते हैं, महान रहस्य, महान रहस्य के नाम से जानते हैं, ठीक है। इसका अनुवाद इसी ने करवाया था, ठीक है। अब मैं एक दो के बारे में बता देता हूँ आपको, अगर आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कि अगर आपको चाहिए ये नाम, जैसे अर्थवेद का फारसी में अनुवाद किसने कराया, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि अर्थवेद का फारसी में अनुवाद किसके द्वारा किया गया। तो आपको बता दूं मैं दोस्तों कि हाजी इब्राहिम बॉर्डर के द्वारा इसका निर्माण करवाया गया। अब मैं आपको इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बोल ही देता हूँ कि पंचतंत्र का फारसी में अनुवाद किसने करवाया दोस्तों, वो पता है आपको अबुल फजल और मौलाना हुसैन फैज़ ने, ठीक है। अब आपको बता दूं गीता का अंग्रेजी में अनुवाद किसने किया, तो आप सभी को पता है कि विलियम विल्किंस ने। और गीता का फारसी में अनुवाद किसने किया, तो ये याद रखना दारा शिकोह के द्वारा करवाया गया, ठीक है। लीलावती का फारसी में अनुवाद फैजी के द्वारा, नल दमयंती का फैजी के द्वारा। तो ये सभी इंपॉर्टेंट है। अगर आप चाहो तो मैं इसका आपको जितनी भी पुस्तकें इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है उनकी जो जैसे फारसी में अनुवाद किसने करवाया, उनका अनुवाद किसने करवाया, तो मैं उनको अलग वीडियो में आपको बता दूंगा दोस्तों। तो अभी तो अपना ये इतना ही था। अब अपन शेरशाह सूरी ने ग्रांड ट्रंक रोड की मरम्मत करवाई, ये तो सभी को पता है, ठीक है। अब हम परीक्षा में जो पूछे गए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उनके बारे में चर्चा कर लेते हैं दोस्तों। तो पहला ही क्वेश्चन आपके सामने है कि किस शासक ने बादशाह की उपाधि धारण की। पहला क्वेश्चन आपके सामने, आंसर का जवाब दीजिएगा दोस्तों। तो आपको पता है सभी को कि बादशाह की उपाधि आपको पता है किसने धारण की थी, तो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बाबर के द्वारा बादशाह की उपाधि धारण की गई। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, सुलह कुल की नीति किसने अपनाई। मैंने खूब रटवाया था इसको भी कि सुलह कुल की नीति कई बार आरएएस में पूछे गए क्वेश्चन के द्वारा ले उठाए गए हैं, UPSC से उठाए गए हैं दोस्तों, और ये सीधे patwar में ऐसे कैसे छपेंगे, क्योंकि RPSC या UPSC वाले एक क्वेश्चन के अंदर चार क्वेश्चन देते हैं, तो वो चार क्वेश्चन इतने बड़े तो नहीं देते पटवारी उनके अंदर, उनमें क्या करते हैं कि जो क्वेश्चन दिए हुए हैं उन्हीं को उठा लेते हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। तो सुलह कुल की नीति किसके द्वारा अपनाई गई ये आपको बताना है। तो आपको बता दूं मैं कि सुलह कुल की नीति दोस्तों अकबर के द्वारा चालू करी थी। आपको पता है, मैंने बताया भी था, इसको बार बार रिपीट भी किया था। अब बता दूं मुगल कालीन प्रशासन में वित्त विभाग का प्रधान कौन होता था। अब बताना है आपको कि वित्त विभाग का प्रधान कौन होता था। मैंने बताया दीवान ए आला वजीर इसका प्रमुख प्रधान होता था, ठीक है। अब इसकी बात करते हैं वकील के बारे में, बता देता हूँ, रिपीट हो जाएगा आपका। वकील के बारे में ये पता है आपको कि व्यवहारिक शक्तियों समिति का निर्माण करता था तथा सम्राट के अधीन था ये, और आधुनिक तौर पर इसे किसके नाम से जानते हैं, पीएम के नाम से जानते हैं, यानी प्रधानमंत्री के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। अब बात करें मीर मुंशी की। मीर मुंशी के बारे में बता दूं कि शाही पत्रों का लिखने वाला यही एक आदमी था जो शाही पत्रों के बारे में लिखता था। काजी के बारे में मैंने आपको कई बार बता दिया है कि काजी क्या चीज़ होती थी। काजी के बारे में क्या बताया था मैंने, याद कीजिए। काजी जो मुकदमों का निपटारा वो करता है, ठीक है, तो इसके बारे में तो आपको पता है। नेक्स्ट चलते हैं चौथे क्वेश्चन की ओर। मुगलकालीन प्रशासन में राज्य को किस नाम से जानते थे? अब बताइए, इंपॉर्टेंट, मैंने पहले भी बताया था कि इनको रट लेना। मुगलकालीन प्रशासन में राज्य को किस नाम से जानते थे? तो आप सभी को पता है कि मुगल काल में किस नाम से जानते थे दोस्तों, सूबा के नाम से जानते थे, ठीक है। सरकार के बारे में आपको बता ही दिया हूँ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना, मुगलकालीन प्रशासन में जिले को किस नाम से जानते थे? ये भी आपको बताना है कि जिले को किस नाम से जानते थे। तो आपको बता दूं मैं, जिले को दोस्तों किस नाम से जानते थे? सरकार के नाम से जानते थे। किसके? सरकार के नाम से जानते थे।
पांचवा क्वेश्चन है, छठा क्वेश्चन है दोस्तों कि मुगल काल में एक प्रतिशत दस्तूरी कमीशन के रूप में किसे दिया जाता था? patwar के लिए बेहद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो ये दोस्तों पटवारी है इसका आंसर। काजी की बात हमने कर ली है कि काजी क्या होता था, ये निपटारा करता था मुकदमों का, ठीक है। वजीर की बात कर ली, वकील की बात कर ली। नेक्स्ट चलते हैं अपन अपने अगले क्वेश्चन पर कि काबुल में चांदी का शाहरुख तथा कंधार में बाबरी नाम का सिक्का किसके द्वारा चलाया गया, ये बताना आपको। तो इसका राइट आंसर क्या है दोस्तों? इसका राइट आंसर हो गया बाबर, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं अपने शुद्ध चांदी का सिक्का जिसे रुपया 180 ग्रेन भी कहते हैं, किसने चलाया था, ये बताना आपको। चार ऑप्शन थे आपके पास, शेरशाह, बाबर, अकबर और जहांगीर। तो आप सभी को पता है आंसर, तो आपको पहले देखते ही पता चल गया होगा, शेरशाह के द्वारा, ठीक है। अब नेक्स्ट चलते हैं अपन अगले क्वेश्चन की ओर कि अकबर द्वारा चलाया गया सबसे बड़ा सोने का सिक्का सिक्का 101 तोले का था, वह किस नाम से जानते थे? आपको बताना है इनमें से संबस, इलाही, दाम, जीतल। तो आपको मैं बता दूं कि मैंने इसको रटाया भी था, इसके इसी क्वेश्चन में तीन चार क्वेश्चन बन रहे हैं। देखो कि अकबर द्वारा, या ऐसे पूछ ले कि सबसे बड़ा सोने का सिक्का किसके द्वारा चलाया गया, तो वो दोस्तों अकबर के द्वारा। या अकबर के द्वारा सबसे बड़ा सोने का सिक्का चलाया गया वो कौन सा था, तो संबस। ये कितने तोले का था? 101 तोले का। इंपॉर्टेंट है, ये कंप्लीट हो गया। इलाही की बात करते हैं दोस्तों, तो जो इसके अलावा जो भी सिक्का चलाया गया सोने का उसका नाम इलाही था, ठीक है। दाम की बात करते हैं तो दाम को तो आपने पता तांबे का सिक्का होता था, तांबे का। जीतल की बात करते हैं, जो तांबे का सबसे छोटा सिक्का होता था उसे जीतल के नाम से जानते थे, ठीक है। अब नेक्स्ट चलते हैं दसवां क्वेश्चन। दसवें क्वेश्चन में किस शासक ने अपने सिक्कों पर राम सिया और सीता की मूर्ति देवनागरी में राम सिया लिखवाया? तो ये भी आपको सभी को पता है, अकबर के द्वारा किया गया ऐसा कारनामा। अकबर ने नाप के लिए किस गज का प्रयोग किया? तो आप सभी को पता है कि इलाही गज का प्रयोग किया, जिसमें इकतालीस अंगुल और अथवा पैंतीस अंक इंच थे, ठीक है। इलाही गज से पहले किस नाम का प्रयोग किया जाता था? यानी इलाही गज से पहले किस नाप का, सॉरी यहाँ नाम है, नाप कर लेना है, नाप का प्रयोग किया जाता था, तो आपको बताना है। तो इसका राइट आंसर तो आप सभी को पता होगा दोस्तों, सिकंदरी गज, ठीक है। आईन अकबरी किसने किसके द्वारा लिखी गई? तो आप सभी को पता है कि आईन अकबरी किसके द्वारा लिखी गई, अबुल फजल के द्वारा लिखी गई। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो हमारी मेहनत पसंद आई हो तो लाइक शेयर ज़रूर करें, और आपको बताना है कि दोस्तों कमेंट बॉक्स में कि आपको वीडियो कैसा लगा।
ठीक है दोस्तों, धन्यवाद आप सभी के लिए। लगे रहो, जुटे रहो अपनी मेहनत में। धन्यवाद आप सभी का वीडियो पूरा देखने के लिए।